अनेक लक्षों पर काम करना शुरू किया है जो आने वाले समय में बड़े बदलावों का आधार बनेंगे। अम्रित काल में देश की गती प्रगती का आधार सबका प्रयास की वो भावना है जो हमारी इस विकास यात्रा का नेत्रुत कर रही है। विशेश रुप से गाउं, गरीब और किसान के लिए जो भी काम हो रहे हैं उनका नेत्रुत्व भी देश वाचियों और ग्राम पंचायतों को दिया गया है। मैं गुजरात में प्राकरतिक खेती के इस मिशन को लगातार करीब से देख रहा हूं। अने प्रगती जोईने उने खरे-खर आनन थाई छे। अने खास करेने खेडुत भाईयों बहनों आ वातने पोताना मनमा उतारी छे, दिल थी लिदी छे। एनाती कोई बिजो रूडो अवसरज ना होई शक है। सूरत में हर गाउं पंचायत में 75 किसानों का चैन करने के लिए ग्राम समीती, तालू का समीती और जिला समीती बनाई गई। गाउं स्तरपर टीमें बनाई गई। टीम लीडर बनाई गई। तालू कापन नौडल अफिसर्स की जिम्मेदारी दी गई। मुझे बताया गया है कि इस दवरान लगातार ट्रेनिंग प्रोग्रेम्स और वक्षप का आयोजन पी किया गया। और आज इतने कम समय में साड़े 500 से जादा पंचायतों से चालिस हजार से जादा किसान प्राकूरतिक खेती से जुड़ चुके हैं यानि एक छोटे से इलागे में इतना बड़ा काम ये बहुत अच्छी शुरूगात है ये उत्साँ जगाने वाली शुरूगात है और इससे हर किसान के दिल में एक बरोसा जगता है आने वाले समय में आप सभी के प्रयत्नों आप सभी के अनुभवों से पूरे देश के किसान बहुत कुछ जानेंगे समझेंगे सीखेंगे सुरत से निकला नेचरल फार्मिंग का मोडेल पूरे हिंदुस्तान का मोडेल भी बन सकता है भाई और भेनों जब किसी लक्ष को प्राप्त करने के लिए देश वासी खुद संकल्प बद्ध हो जाते हैं तो उस लक्ष की प्राप्ति में हमें कोई रुकावट नहीं आती है न हमें कभी थकान मैसूस होती है जब बड़े से बड़ा काम जन भागीदारी ताकत से होता है तो इसकी सफलता खुद देश के लोग सुनिस्षित करते हैं जल जीवन मिशन का उधारन हमारे सामने हैं गाउं गाउं साप पानी पहुंचाने के लिए इतने बड़े मिशन की जिम्मेदारी देश के गाउं और गाउं के लोग गाउं में बनी पानी समितियां यही तो सब लोग समाल रहे हैं स्वच्य भारत जैसे इतना बड़ा भ्यान जिसकी तारीब आज सभी वैस्विक समस्ताय भी कर रही हैं उसकी सभलता का भी बड़ा स्वे हमारे गाउं को है इसी तरह डिजिटल इंडिया मिशन की और साधारन सभलता भी उन लोगों को देश का जवाब है जो कहते थे गाउं में बड़लाव लाना आसान नहीं है यह मन बना लिया था लोगों ने गाउं में तो ऐसे ही जीना है ऐसे ही गुजारा करना है गामणा में कहीं बड़ल था है नहीं आउ मानिन बैटा था हमारे गाउं ने दिखा दिया है कि गाउं न केवल बड़लाव ला सकते हैं बलकि बड़लाव का नेत्रुत्व भी कर सकते हैं प्राकृतिक खेती को लेकर देश का ये जनान्दोलन भी आने वाले वर्षों में ब्यापक रुप से सफल होगा जो किसान इस बदलाव से जितने जल्दी जुड़ेंगे वो सफलता उतने ही उंचे सिखर पर पहुँचेंगे साथ क्यों हमारा जीवन हमारा स्वास्थ हमारा समाज सबके आधार में हमारी कृषी व्यवस्ता ही है आपने तके ने अन्ने वो उड़कर भारत तो स्वभाव और संस्कृति से कृषी आधारित देशी रहा है इसलिए जैसे जैसे हमारा किसान आगे बढ़ेगा जैसे जैसे हमारी कृषी उन्नाट और सम्रुद्ध होगी वैसे वैसे हमारा देश आगे बढ़ेगा इस कारकम के माध्यम से मैं देश के किसानों को फिर एक बाद याद दिलाना चाहता प्राकृति खेती आर्थिक सफलता का भी एक जरिया है और उससे भी बढ़ी बाद यह हमारी मां हमारी धरती मां आपना माटे तो आधरती मां रोज आपने पूजा करता हुए सबार्य पथारी मां धी नीचे पक मुकिए तो यह प्यला धरती माता नी मा भी माग़िए ये अपड़ा सौशकार आध धर्ती मानी सेवा और धर्ती मा की सेवा का भी ये एक बहुत बड़ा माज़्यम है आज जब प्राकृतिक खेती करते हैं तो खेती के लिए जरूरी सौशाधन आप खेती और उससे जुड़े हुए उत्पादों से जुटाते हैं गाय और पशुधन के जरिये आप जिवामरूत और गन जिवामरूत तयार करते हैं इससे खेती पर खर्च होने वाली लगत में कमी आती हैं खर्चो गटी जाएं साथ ही पशुधन से आएके अतिरिक स्रोत भी खुलते हैं जे पशुधन पहला जिटली आवक आप तो तो अवे आवक महमे रोखाएं इसी तरह जब आप प्राकृती खेती करते हैं तो आप धर्ती माता की सेवा करते हैं मिट्टी की क्वालिटी जमिनी तबियत उसकी उत्वादक्ता की रक्षा करते हैं जब आप प्राकृती खेती करते हैं तो आप प्रकृती और परियावरण की सेवा भी करते हैं जब आप प्राकृती खेती से जुड़ते हैं तो आपको सहज रुप से गव माता की सेवा का सवभाग्य मिल जाता है जीव सेवा का आशिरवाद भी मिलता है अब मुझे बताया गया कि सूरत में 40-45 गव सालाओं के साथ अनुबंद करके उन्हें गव जीवा मुरुत उत्पादन का जिम्मा स्वपा जाएगा आप सोचिए इससे कितनी गव माताओं की सेवा होगी इस सब के साथ ही प्राकृतिक खेती से उपजा अन्न जिन करोडों लोगों का पेड भरता है उन्हें किट नाशकों और केमिकल से होने वाली घातक बिमारियों से भी बचाता है करोडों लोगों को मिलने वाले आरोग्य का एलाब अन्हापणे त्या तो आरोग्यनों आहार साते सिज्दो समन स्विकारवा मावे लोशे तमे केवा आहार उपर जिवो छो एना उपर तमारा सरीरनी तबियतनों बंधन होई छे सात्यों जीवन की ये रक्षा भी हमें सेवा और पुन्य के अंगिनत आउसर देती है इसलिए प्राकृतिक खेती व्यक्तिगत खुशानी का रास्ता तो खोलती ही है ये सर्वे भवन्तु सुकीनह सर्वे संतु निरामया इस भावना को भी साकार करती है तात्यों आज पूरी दुनिया सस्टेनेबल लाइफस्टाइल की बात कर रही है सुद्ध खानपान की बात कर रही है एक ऐसा खेत्र है जिसमें भारत के पास हजारों सालों का ज्यान और अनुभव है हमने सदियों तक इस दिशा में विश्व का नित्त्व किया है इसलिए आज हमारे पास अउसर है कि हम प्राकृतिक खेती जैसे अभ्यानों में आगे आकर क्रिश्व से जुड़ी वैस्वीक संभावनाओं का काम सभी तक लाब पहुचाएं देश इस दिशा में पिछले आँट सालों से गंबीरता से काम कर रहा है परंप्रागत क्रिशिव कास योजना और भारतिय क्रिशिप पद्दती जैसे कारकमों के जरिये आज किसानों को संसाधन, सुविदा और सैयोग दिया जा रहा है इस योजना के तहट देश में तीस हजार क्लस्ट्रस बनाए गए है लाखों किसानों को इसका लाब मिल रहा है परंप्रागत क्रिशिव कास योजना के तहट देश की करीब दस लाख हैक्टर जमीन कवर की जाएगी हमने प्राकृतिक खेती के सांस्कृतिक, सामाजीक और इकोलोजी से जुड़े प्रभावों को देखते हुए इसे नमामी गंगे परियोजना से भी जुड़ा है प्राकृतिक खेती को प्रमोड करने के लिए आज देश में गंगा के किनारे अलग से अभियान चलाये जा रहा है कोरिडोर बनाये जा रहा है प्राकृतिक खेती की उपज की बाजार वसमें अलग से मांग होती हैं उसकी कीमत भी जाना मिलती है हमना हुँ दाहोद आवे तो तो दाहोद मने बदी हमारी आदिवासी बेहन नों मड़ीती अने इलोको प्राकृतिक खेती करेशे एमने के उसाइब हमारों तो महीना पहला ओडर भूप थी जाईशे अने दर्रोज अमारी साखबाजी धाईशे तरत बजार मान मोंगा भावे अमने बदाए परिशा मलेशे जे रिते गंगानी आजुबाजु पांच-पांच किलोमेटर प्राकृतिक खेतीनों अभ्यान चलाईशे जेती करीने केमिकल नदीमा न जाए पीवामा पन केमिकल पानी पेटमा न जाए भविश मा आपने तापी ना बनने किनारे मा नर्वदाना बनने किनारे आ बद्धा प्रयोग आपने करी शक्ये है और इसलिए हमने नेट्रल फार्मिंग की उपज को सर्टिफाई करने के लिए कान का आमाती जे उत्पांधन थाएनी विशेस्ता हो प्रामानित करने के लिए क्वालिटी एश्यौरंस शिस्टिम भी बनाए है इस तरह की सर्टिफाईड फसलें हमारे किसान अच्छी किमत पर एक्सपोर्ट कर रहे हैं और दुनिया के बाजार में केमिकल फ्री उत्पाद इस सबसे बड़े आकरसंग का केंदर बना है हमें ये लाब देश के जादा से जादा किसानों तक पहुँचाना है साथियों सरकार के प्रयासों के साथ ही हमें इस दिशा में अपने प्राचीन ग्यान की तरभी देखना होगा हमारे हाँ वेदों से लेकर क्रशी ग्रंथों और कौटिल्य वरामीर जैसे विद्वानों तक प्राकृति खेती से जुड़े ज्यान के अथा भंदार मोजूद है आचारिय देवरत जी हमारे बीच में है वे तो इस विशे के बहुत बड़े जानकार भी है और उन्हों से अपना कि जितनी जानकारी है मैंने देखा है कि हमारे सांत्रों से लेकर लोक ग्यान तक लोक बोली में जो बाते कही गई हैं उसमें कितनी गहरे सुत्रचिपे हैं आपने घबर जे आपने त्या गाग अने भडूरी गाग और भडूरी जैसे विद्वानों ने साधार्ण भाषा में खेती के मंत्रों को जन साधार्ण के लिए उपलब्द करवाया है जैसे ये कहावत है अब हर किसान जानता है इस कहावत को गोबर मैला नीम की खली यासे खेत दुनी फली यानि गोबर आदी और नीम की खली अगर खेत में पड़े तो फसल दो गुनी होगी इसी तरह और एक पचलित कथा है वाक्य है छोड़े खाद जोत गहराई फिर खेती का मज़ा दिखाई यानि खेत में खाद छोड़ कर फिर जुताई करने से खेती का मज़ा दिखाई पड़ता है उसकी ताकत पता चलती है मैं चाहूंगा कि यहाँ जो संस्ताएं जो एंजियोज और विश्यस अगे बैठे हैं बे इस पर अपना ध्यान केंदित करें अपनी मान्यताओं को खुला मन से एक बार टटोले ये पुराने अनुभवों से क्या निकल सकता है हिम्मत करके आप आगे आईए वैज्यानिकों से मेरा विश्यस आग रहे हम नहीं नहीं शोद करें हमारे उपलाब्द संसाधनों के अधर पर हमारे किसान को ताकतवर कैसे बनाए हमारे खेती को अच्छी कैसी बनाएं, हमारी धर्ती माता को कैसे सुरक्षित रखें, इसके लिए हमारे वैज्जानिक, हमारे सैक्षिक संस्ताएं, बेज जिम्मेबारी निभाने के लिए आगे आएं, समय के हिसाब से कैसे किसानों तर इन सारे चीजों को पहुचाये जा सकत है, लेबोरेटरी में सित्य किया हुआ विज्ञान, किसान की भासा में किसान तक कैसे पहुचे, मुझे विश्वात है कि देश ने प्राकृतिक खेती के जरिये, जो शुरुवात की है, उसने न केवल अन्रदाता का जिवन खुशाली होगा, बलकि नए भारत का पथभी प तसस्त होगा, मैं कांशी विश्चेत्र से लोगसभा का मेंबर हूँ, तो मेरा कांशी के किसानों से कभी-कभी मिलने का मुझब मौका मिलता है, बाते होती है, मैं मुझे आनद होता है, मेरे कांशी ज़ागे के किसान, प्राकृतिक खेती के समन में काफी कुछ जानकारिया खिट्टी करते हैं, खुद प्रयोग करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, और उनको लगने लगा है, कि अब उनके द्वाना जो पैदावार हुई है, वो दुनिया के बाजार में बिखने के लिए तैयार हो गई है, और इसलिए मैं चाहूंगा, और सूरत तो ऐसा है, शायद ह कोई गाउं ऐसा होगा, जहां के लोग भी देश में नहों, सूरत की तो एक पहचान भी विशेस हैं, और इसलिए सूरत का इनिशे की हो, यह अपने आप में जगमगा उठेगा, साथ कि आपने जो अभ्यान उठाया है, हर गाउं में 75 किसान, और मुझे पक्का विश्मास ह कि आज भले 75 का आपने रख्ष तया किया है, हर गाउं में 750 किसान तैयर हो जाएंगे देखना, और एक बार पूरा इला का इस काम के लिए हो जाएगा, तो दुनिया के जो खरीदा रहना है, वो हमेशा एड्रेस ढूनते ढूनते आपके पास ही आएंगे, तिपे यहां पर केमिकल नहीं है, दवाईया नहीं है, सीधा साधा प्राकृतिक उत्पादन है, तो अपने स्वास्त के लिए लोग दो पैसा जादा देखर के माल ले जाएंगे, सूरत सहर में तो सारी सबजी आपी के यहां से जाती है, अगर सूरत सहर को पता चलेगा, कि आपी सबजी प् खेती नहीं साक, सब्जी मा थी बना अउजाशी आलामा, जो जो. आने पर बोड मार जे, सूरत मालातो, के बही प्राकृतिक खेती वाली सब्जी नू उधियू, तो जो जो जे नवू बैजार उबू धाई रहे हुझे, सूरत नी पोता नी ताक चे, आने सूरत एक बार ब आप सब्सक्राइब बात करवानों मोकों मलेों, आपनों सरस्त में अभियान उपाड़ी उशें, फरी अभिनंदन आप उच्यों, और इसी के साथ आप सभी काम एक बार फिर से बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत शुक्वाम नाएं.